इस वीडियो में हम लोग बात करें वाले एक error के बारे में जो basically हमें मिल जाता है gcc compiler से related तो जब हम लोग command port में जाते हैं और gcc compiler को installation करने के बाद यहाँ पे type करते है gcc-version तो यहाँ पे हमें error मिलता है कि gcc is not recognized यहाँ पे यहाँ पे यह भी लिख लेते हो g++ hyphen hyphen version तो यह भी आपको same वह result देता है okay तो gcc का यूज आप किसी भी purpose के लिए यूज करना चाहते हो चाहे visible studio code में code करना या फिर कोई और purpose के लिए तो यह resolve करना आपको ज़रूवी होता है तो basically यहाँ पे इसको environment path नहीं मिल पाता है या फिर जो आपने software इंस्टॉल के वा है वह सही नहीं है तो इसको resolve करने के लिए हम लोग क्या करते हैं एक software को इंस्टॉल करते हैं जिसका नाम है mingw उसी में हमारा आता है gcc compiler उसी के थूर इंस्टॉल हो जाता है तो वह भी हम दो देखने वाले है कि वह कैसे होता है तो यहाँ पे mingw को इंस्टॉल कर लेते हैं तो आपको कुछ नहीं करना simply यहाँ पे टाइप करना है mingw जैदे आप macOS यहाँ लेनक स्विश कर रहे हैं तो उस केस में भी आप देख लेना तो यहाँ पे आपको इसमें जाना है mingw minimalist gnu for window download तो यहाँ पे जाके आपको directly यहाँ पे डाउनोड कर लेना है तो जैसे आप download पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे यहाँ आपको डाउनोड करके देदेगा दे सकते हो mingw get setup.exe तो यहाँ पे आपको करना डबल क्लिक यहाँ पे करना क्लिक install पे यहाँ पे continue अब यहाँ पे देखे यह बोल रहा है application is already installed मैंने इसको already installed किया हुआ है जब यहाँ पे आप continue करोगे उसके बाद क्या आएगा मैंने यहाँ पे screenshot लिया हुआ है वो install करने start कर देगा और यहाँ पे आपको कुछ packages मिलेंगे तो इन packages में यहाँ पे आप देख सकते हो यह board driving w32 gcc यह फिर g++ यहाँ पे इसको जदिए आप click करोगे यह वाले last के to और starting के दो यह m system based यह पे आप install हो जाता है तो यहाँ पे एक को select करना है उसके बाद installation को option आएगा यहाँ पे आप देख सकते हो first वाला मैंने select किया तो यहाँ पे यह board रहा है जैसे आप mark for installation क्लिक करोगे तो वो आपको install करके देदेगा same आपका होगा सारे के case में तो जब आप install कर लोगे यह सारे को ठीक है तो उसके बाद आपको क्या करना है इंस्टॉलेशन वाले में जाना है और यहाँ पे कर लेना है apply changes तो जब आप apply changes करोगे तो यहाँ पे यह इस तरह को option देगा यहाँ पे कर लेना apply है और finally यह आपको install करके देदेगा यहाँ पे finally आपको कर लेना close ओके तो यह हो जाएगा आपका installation उसके बाद यहाँ पे क्या करना है आपको environment path set करना है जदि यहाँ पे आप cmd open करोगे और यहाँ पे लिखती हो gcc-version enter तो यह आपको same वही अटर देगा gcc is not recognized, मतलब यह install तो हो गया लेकिन इसका environment path set अप नहीं है यहाँ पे आप g++ भी ले सकते हो ओके g++ hyphen वर्जन जो कि मैंने भी आपको बताया enter तो देख सकते हो यह बोल रहा है तो इसके लिए आपको क्या करना है environment path को set करना है तो यहाँ पे उसके लिए क्या करना है c drive यहाँ पे देख सकते हो mingW install हो गया जब आप install करोगे तो वहाँ पे वो folder path बताएगा ठेक है जहाँ पे वो install होगा तो यहाँ पे mingW में जाना है और यह bin वाले folder को click करके इसका path यहाँ से copy कर लेना है फिर यहाँ पे आपको जाना आपको जाने path यहाँ पे कर लिया edit तो window 8 और 10 के case में इस तरह का window open होगा तो यहाँ पे कर लेना है new control V और यहाँ पे कर लेना ok ok यहाँ पे भी ok fine इसको यहाँ से कर लिया close ok अब यहाँ पे क्या करना है इसको फिर से close करना है cmd को फिर से यहाँ पे open करना है cmd enter अब यहाँ पे देखते हैं फिर से वही type करते हैं gcc-version enter अब देख सकते हो यहाँ पे यह बोल रहा है gcc-6.3.0 जो भी version है वह आपको बता दिया है मतलब यह हमारा setup हो चुका है same आप यहाँ पे कर सकते हो g++ के लिए enter ok same वही result दिया है तो वह आपका error resolve हो जाएगा जो हमारा यहाँ पे आ रहा है अब इसका ज़िदे आप यूज करना चाहरे हो visual studio code में तो वहाँ पे भी आप यूज कर सकते हो मैंने वीडियो अलड़ी बना रखा है ज़िदे आप CAC++ code को यूज करना चाहते हो visual studio code में तो वह भी आप दे सकते हो link description box में मिल जाएगा आपको तो उमीद है वीडियो ज़रूँ अच्छले का होगी चैनल पर नहीं तो subscribe यूज कर लेना मिलते हैं नेक्स वीडियो में thank you, happy learning